Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आईपीएल 2024 के पहले क्वालिफायर मैच के बारे में, जो कि कोलकाता वर्सेस SRH के बीच होगा, जो कि काफ़ी तगड़ा मैच है, क्योंकि जो भी टीम जीती वह सीधा 2024 के आईपीएल के फाइनल के लिए खेलेगी और जो हारी उनके पास एक और मौका रहेगा कि एलिमिनेटर जो आरआर वर्सेस आरसीबी के बीच होगा, जो भी वो टीम जीतेगी उनसे उनको खेलना पड़ेगा। ठीक है, तो मौका तो होगा हारने के बाद भी, लेकिन हारना कोई नहीं चाहेगा। बहुत बड़ा मैच है, बहुत शानदार मैच है और दोनों ही टीमें टूर्नामेंट की सबसे सॉलिड टीमों के अंदर आती है। ठीक है, तो करते वीडियो में सारी चीज़ों की बातें कि कौन-कौन प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट होंगे, स्पेशली स्मॉल लीग के लिए, और ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग में आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूं, जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो इस मैच की फाइनल जो टीम होगी ना, जिसके साथ मैं खेलता हूं, जिसके साथ मेरा इन्वेस्टमेंट होता है, वो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। जैसे एग्जांपल ले, जो पिछला मैच था, जो मैंने टीम दी थी सीएसके वर्सेस आरसीबी, जिसमें आरसीबी की टीम क्वालिफाई कर पाई। ठीक है, मैंने आपको टेलीग्राम पे जो टीम दी थी मैं आपको दिखा भी देता हूँ। मैंने जो टीम आप लोगों को टेलीग्राम पे दी उसी टीम से मेरी विनिंग आप लोग देखना। ठीक है, सो देखिए आप स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरी ये टीम मैंने आपको टेलीग्राम पे दी थी। विराट कोहली कैप्टन, और आप सबको पता होगा कि विराट कोहली ने क्या किया। सबसे बड़ा जो मेरा गेम चेंजर प्लेयर था वो रचिन रविंद्रा था, जिन्होंने एक तरफा मुझे जितवाया। ठीक है, और बात की जाए विनिंग्स की कि कितना मैंने विन किया, तो 25 लाख रुपए से भी ज़्यादा मैंने विन किया था सेम टीम से, क्योंकि आप देख सकते हो 720 पॉइंट मेरे हैं और 720 पॉइंट आपके। और तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा कि जो टीम जिसके साथ मैं खेलता हूँ, जिसके साथ मेरा इन्वेस्टमेंट होता है, जिसके साथ मैं विनिंग करता हूँ, वो टीम आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाली है, जिसका लिंक आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी पा पाओगे, और वही नहीं कमेंट सेक्शन में भी मैंने इसका लिंक दिया हुआ है, तो जहां से भी आपका मन करता हो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। और ये मैच काफ़ी अच्छा है ग्रैंड लीग के लिए भी। मैं कोशिश करूंगा कि प्राइवेट चैनल में आपको ग्रैंड लीग की भी टीम दूं, तो जिन लोगों ने प्राइवेट चैनल को ज्वाइन नहीं किया उसका भी लिंक मैंने कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों में दिया हुआ है, तो जहां से भी आपका मन करता हो आप ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी देख रहे हैं स्पेशली उन लोगों को तो पहले ही लाइक कर देना चाहिए जो कंटिन्यू मेरे साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि उन सभी को मालूम होगा हम most of the time most of the matches में अच्छा प्रॉफिट अर्न करते हैं। तो अगर आपने लाइक नहीं किया है तो उम्मीद करता हूं आप लाइक करोगे। बात की जाए इस मैच के बारे में, कितना बड़ा ये मैच है ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूं। मैच खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम के अंदर, जो कि आपको बता देता हूं अभी हालिया दिनों में जो यहाँ पे मैचेस खेले गए, यहाँ पे आपको अभी पिछला मैच ही देख लो तो 200 और 206 आरसीबी और जीटी का मैच हुआ था, जिसमें आरसीबी की टीम जीती थी। बस ये वाला मैच जीटी और डीसी का थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड हुआ था, जहां बॉलर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिली थी, वरना आप देखोगे तो ये एक ऐसा विकेट है जहां बैट्समैन जो है थोड़ा ज़्यादा अच्छा करते हैं। तो इसीलिए मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, थोड़ा जो टीम आप बना रहे हो स्पेशली स्मॉल लीग में तो एक ऐसी टीम बनती है जहां परफेक्ट प्लेयर होने चाहिए, है ना। एक दो प्लेयरों का ही तो गेम होता है, ग्रैंड लीग में तो फिर भी बड़े बड़े प्लेयरों को ड्रॉप भी किया जाता है, छोटे छोटे प्लेयरों को कैप्टन किया जाता है। छोटा तो कोई नहीं होता है, लेकिन सबसे कम सिलेक्टेड प्लेयर वही छोटा प्लेयर माना जाता है, ठीक है, फैंटेसी की फील्ड में।
तो उसमें थोड़ा हाई रिस्क होता है। स्मॉल लीग में आपको पता है एक दो प्लेयरों का गेम होता है, जिसके प्लेयर सही हो जाते हैं वो जीत जाते हैं। तो कोशिश ये करना थोड़े बैटिंग फ्रेंडली विकेट के हिसाब से आप टीम बनाओ और दोनों टीमों में अच्छे बैट्समैन भी अवेलेबल है। आप SRH देखोगे वो भी काफ़ी अच्छी बैटिंग रखती है और KKR भी। तो ट्राई करना बैटिंग विकेट के हिसाब से आप टीम बनाओ। दोनों टीमों की तरफ से कोई अपडेट नहीं है कि कोई बड़ा प्लेयर आया हो, कोई छोटा प्लेयर, यानी कि कोई नया प्लेयर वगैरह आया हो, ऐसी कोई अपडेट है नहीं। तो मोस्ट लाइकली सेम लाइनअप के साथ दोनों टीमें जाएंगी। बारिश के कोई चांस नहीं है अभी तक, जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ। अब बाद में क्या हो ये मैं बता नहीं सकता हूँ, मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक कोई बारिश के चांस नहीं है। वन एटी वन नाइन्टी का एवरेज स्कोर है। Toss winner team most likely bowling करेगी, क्योंकि जिसने बॉलिंग की उसके विनिंग के चांसेस टेन परसेंट इंक्रीज हो जाएंगे, ध्यान रख के चलना। आपको मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं, चाहे जीटी ये KKR की टीम हो चाहे SRH की टीम हो, जिसने बॉलिंग करी आपको उसके फेवर में टीम बनानी है, क्योंकि हाई चांसेस है वही टीम जो है मैच को जीतेगी। और बात की जाए दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस की, तो KKR सत्रह मैच जीती और जो SRH है वो केवल नौ मैच जीती है। और दोनों टीमों का इस वेन्यू पे पहला मैच है, कभी भी इन्होंने मैच नहीं खेला है। बात की जाए प्लेइंग इलेवन की, तो सोल्ट जो है पहले ही आपको मैं बता चुका था पिछली वीडियो में, वो नहीं खेलेंगे, तो उनकी जगह पे गुरबाज को जो है खिलाया गया है और वो पिछले मैच में भी लाइनअप में थे, राजस्थान के अगेंस्ट जो मैच था, बट वो बारिश के कारण रद्द हो गया था। तो ओपन करेंगे नारायण और गुरबाज, वन डाउन आएंगे यहाँ पे वेंकटेश अय्यर, फिर श्रेयस अय्यर, फिर नीतीश राणा, रिंकू सिंह, आंद्रे रसल, रमनदीप सिंह, नीतीश राणा, वरुण चक्रवर्ती के साथ साथ मिचेल स्टार्क की एक्सपेक्टेड लाइनअप है। और देखिए ये याद रखना, बड़े मैचेस में ऑस्ट्रेलियन प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जो मिचेल स्टार्क को जो लोग स्मॉल लीग में ड्रॉप करके चल रहे हैं वो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना, और साथ ही में जो ग्रैंड लीग खेल रहे हैं वो भी इस चीज़ का ध्यान रखना कि बड़े मैच का बड़ा गेम चेंजर प्लेयर है ये। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप हो गई। अब बात की जाए कितने इनके मेन बॉलर्स हैं जो बॉलिंग करेंगे, तो मेन बॉलर्स में देखिए इंपैक्ट में एक प्लेयर आएगा वैभव अरोरा। अगर इनका मतलब बैटिंग सही जाता है तो, मतलब कोलेप्स वगैरह होता है तो बात अलग है, वरना लगभग कंफर्म है कि ये इनकी प्रोबेबल इलेवन और एक्सपेक्टेड में सब्स्टिट्यूट से आपको वैभव अरोरा दिखेगा। तो एक तो वो बॉलर हो गया, दूसरा हर्षित राणा, तीसरा वरुण चक्रवर्ती, स्टार्क, चार तो ये हो गए, पांचवा रसल और छठा सुनील नारायण। ये इनके छह बॉलर हैं और बहुत कम चांस है, बहुत ही कम कि कोई अनदर प्लेयर बॉलिंग करे आके, ठीक है। और ये बहुत बड़ा मैच भी है, तो मेरे हिसाब से तो मेन बॉलर ही बॉलिंग करेंगे। पावर प्ले में स्टार्क, वैभव अरोरा और हर्षित राणा आएंगे। डेथ ओवर्स में हर्षित राणा लगभग हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। स्टार्क का फिक्स नहीं है, मतलब कभी करवाते हैं टीम कभी नहीं करवाती है। रसल का भी सेम सीन है कि कभी तो बॉलिंग ही नहीं करता है, कभी पूरे चार ओवर करता है। तो डेथ ओवर्स अगर किसी का फिक्स है ना तो वो हर्षित राणा है। एक्सपेक्टेड डेथ ओवर स्टार्क के बहुत ज़्यादा चांस है और उनके साथ आंद्रे रसल। अब बात करते हैं प्लेयरों के स्टेट्स की, वेन्यू पे किस प्लेयर ने क्या काम किया है और जब भी इनका मैच KKR से हुआ, ये SRH से हुआ है, तो इन्होंने क्या किया है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले बात की जाए यहाँ पे सुनील नारायण की। नारायण ने वर्सेस में जब आप परफॉर्मेंस देखोगे ना तो बिल्कुल खत्म परफॉर्मेंस है। आप देखोगे नारायण जो पूरी दुनिया का कैप्टन है वो SRH के अगेंस्ट टोटली फ्लॉप रहा है, बिल्कुल फ्लॉप है। तो ट्राई करना ग्रैंड लीग जो लोग खेलते हैं वो नारायण को ड्रॉप भी कर सकते हैं, एक दो टीम में स्पेशली ड्रॉप करने की कोशिश करना, क्योंकि देखिए नारायण अगर फ्लॉप हो जाता है तो आपके ग्रैंड लीग के जीतने के चांसेस लगभग मान लो पिचानवे परसेंट हो जाएंगे, क्योंकि 95% के समथिंग इसको लोगों ने ले रखा है और 40 प्लस परसेंट चांसेस इसके कैप्टनसी में मतलब लोगों ने बना रखा है। तो आप समझ सकते हो कितने लोगों की टीम खराब हो जाएगी अगर ये ड्रीम टीम में भी नहीं आया तो। तो आप समझदार हो, थोड़ा सा रिस्क है लेकिन रिवॉर्ड भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। गुरबाज की बात की जाए, दो मैच खेला है SRH के अगेंस्ट, लेकिन दोनों मैचेस में ये फ्लॉप रहा है, दो बार जीरो जीरो पे गया है, लेकिन फॉर्म थोड़ी अच्छी चल रही है सेम नारायण की तरह। तो मैं सजेस्ट करूंगा स्मॉल लीग में तो दोनों को लेना, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो दोनों को भी ड्रॉप करने का। वेंकटेश अय्यर की बात की जाए, ठीक ठाक प्लेयर है, फर्स्ट बैटिंग पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर बनता है, सेकंड बैटिंग पे मैं उतना इफेक्टिव इनको मानता नहीं हूँ। वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, ठीक है, मैं श्रेयस अय्यर की बात कर रहा था। वेंकटेश की बात की जाए, वेंकटेश अय्यर की बात करूँ ना तो वेंकटेश अय्यर एक ऐसा प्लेयर है जो क्लीन हिटर है, चलेगा तो बहुत अच्छा चलेगा, वरना फ्लॉप भी मोस्ट ऑफ द टाइम जाता ही है। लेकिन अभी हालिया दिनों में अच्छी खासी फॉर्म में है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ले सकते हो, और क्योंकि थोड़ा बैटिंग विकेट है तो आप आराम से ले सकते हो। उसके बाद नीतीश राणा है जो बैटिंग है थोड़े डाउन करेंगे, लेकिन रिकॉर्ड इनका बड़ा गजब लेवल का है वर्सेस में, तो स्मॉल लीग में तो हालांकि काफ़ी रिस्की है लेकिन ट्राई किया जा सकता है अगर आप टॉप ऑर्डर एक्सपेक्ट कर रहे हो कोलैप्स होगा तो। उसके बाद रिंकू सिंह है, देन रसल है, मस्ट नीडेड प्लेयर है, चाहे ड्रॉप ये क्या नाम है पहले बैटिंग करे टीम चाहे बॉलिंग करे, ड्रॉप करना ही नहीं है आपको, हंड्रेड परसेंट टीम में लेना है। उसके बाद रमनदीप को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्टार्क को मैं तो सजेस्ट करूंगा बड़ा मैच है जरूर लो, लेकिन आप चाहो तो अगर फर्स्ट इनकी बैटिंग होती है तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि सेकंड इनिंग में जो टीम पहले मतलब बैटिंग करने आएगी उसके विनिंग के चांस ज़्यादा है, और SRH है भी एक ऐसी टीम, अगर ओपनर चल गए तो पता भी नहीं लगेगा स्टार्क कहाँ पे गया, तो ध्यान रख के चलना। लेकिन हाँ, फर्स्ट बॉलिंग पे डेथ में आएगा, पावर प्ले में मान लो कि अभिषेक ने और ट्राविस हेड ने अच्छा स्कोर भी किया ना तो डेथ में तो विकेट जाते ही जाते हैं, तो ध्यान रख के चलना इस चीज़ का। वरुण चक्रवर्ती जो अच्छी फॉर्म में है, बड़ी अच्छी फॉर्म में केकेआर की तरफ से बॉलिंग में अगर कोई फॉर्म में है ना तो वरुण चक्रवर्ती और एक हर्षित राणा, ये दो बड़े अच्छी लेवल की बॉलिंग कर रहे हैं। मैं सजेस्ट करूंगा वरुण चक्रवर्ती को दोनों कंडीशंस में लो, चाहे फर्स्ट बैटिंग हो चाहे सेकंड बैटिंग हो, लेकिन अगर फर्स्ट बैटिंग करती है ये केकेआर की टीम तब तो हंड्रेड परसेंट टीम में ले लेना। उसके बाद यहाँ पे हर्षित राणा है जिन्होंने दो मैच खेले और चार विकेट इन्होंने लिए हुए हैं। स्मॉल लीग के मेन प्लेयर की बात की जाए ना, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती, स्टार्क सिर्फ फर्स्ट बॉलिंग पे, उसके बाद नारायण, गुरबाज, श्रेयस अय्यर और बस यही है, वेंकटेश वगैरह। ये कंडीशन के अकॉर्डिंग है कि अगर बैटिंग होती है तो मतलब वेंकटेश को लो और बॉलिंग होती है तो स्टार्क को लो। ये पिछले मैच का स्कोर कार्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा स्कोर जो किया था वो वेंकटेश अय्यर ने ही किया था, और बॉलिंग में देखोगे तो स्टार्क और वैभव अरोरा की जगह जिन्होंने बॉलिंग की सबको विकेट मिले थे। बात की जाए सेकंड टीम की, जो SRH की टीम है जो काफ़ी अच्छी टीम है, केकेआर को भाई इतने आसानी से ये लोग जीतने नहीं देंगे। पाँच साल के बाद फिर अब मतलब एक ऐसा मौका है जहां ये फाइनल जीत सकते हैं, और आते ही भाई पैट कमिंस ने ये बता दिया कि क्यों वो डिजर्व करते हो जो उन्होंने प्राइज लिया था।
तो बड़ी अच्छी टीम है और बहुत ही शानदार टीम है। ओपन करेंगे ट्रैविस हेड अभिषेक शर्मा के साथ। यहाँ पे पावर प्ले में नारायण को बॉलिंग मिलेगी, ध्यान रखना, क्योंकि दोनों लेफ्टी और दोनों टीम के सबसे तगड़े हिटर हैं, चल गए ना तो बहुत बुरा मार के जाएंगे। तो इसीलिए श्रेयस अय्यर बिल्कुल नहीं चाहेगा कि इन दोनों का जो है ना बल्ला चले, तो पावर प्ले में नारायण को भेज दिया जाएगा। राहुल त्रिपाठी बहुत शानदार प्लेयर है, स्पेशली तगड़े हिटर है और बहुत अच्छी फॉर्म में भी है। तो मैं सजेस्ट करूंगा स्मॉल लीग में आप थोड़ा रिस्क तो है ही है, लेकिन थोड़ा बैटिंग विकेट है तो आप ले सकते हो। नीतीश कुमार रेड्डी बॉलिंग बैकअप देगा, हंड्रेड परसेंट टीम में लेना। फिर हेनरी क्लासन है, इनके स्टार्टिंग के पांचों प्लेयर मस्ट नीडेड है। उसके बाद शाहबाज और अब्दुल समद वगैरह ग्रैंड लीग में बेटर होंगे। Pat Cummins must needed player, Vijayakanth Viyaskanth को ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना। स्मॉल लीग में देखिए मैं सजेस्ट इसलिए भी नहीं करूंगा क्योंकि ये उतना अच्छा स्पिन विकेट है भी नहीं, लेकिन हाँ ये है कि कई बार हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड मैचेस भी होते हैं, जैसे दिल्ली वाला मैच होता बड़ा अनएक्सपेक्टेड हुआ, फिर वहाँ विकेट्स भी मिले थे। और या फिर ऐसा भी हो सकता है अगर स्लो विकेट हो जाता है तो वहाँ भी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ये बता दूँ, जैसे वहाँ पे वरुण चक्रवर्ती फर्स्ट बैटिंग पे इंपॉर्टेंट है, वैसे यहाँ पे भी ये फर्स्ट बैटिंग पे इंपॉर्टेंट है। नटराजन दोनों कंडीशंस में इंपॉर्टेंट है कमिंस की तरह, बस फर्स्ट बॉलिंग पे और भी बेहतर हो जाएगा। उसके बाद भुवनेश्वर कुमार की बात करें तो अगर टीम पहले बैटिंग करती है तो इंपॉर्टेंट होगा, फर्स्ट बॉलिंग पे ज़्यादातर टाइम फ्लॉप रहता है और ये इनके बेंच के प्लेयर है। पावर प्ले में भूवी और कमिंस आएंगे, डेथ में कमिंस, नटराजन और भूवी, यहाँ तक कि नीतीश कुमार रेड्डी भी आ सकता है, जिसे पिछले मैच में वो आया भी था। और इनके इंपैक्ट के रूप में आपको कोई भी दिख सकता है, मोस्टली तो ट्रैविस हेड को ही इंपैक्ट में लेके आते हैं, ठीक है। बात की जाए यहाँ से प्लेयरों के स्टेट्स की, तो अभिषेक शर्मा जो कि ओपन करेंगे और इनका रिकॉर्ड आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा है अगेंस्ट में और अच्छी फॉर्म में भी है, तो स्मॉल लीग में तो लेना ही लेना। मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि स्टार्टिंग के पांचों प्लेयर टीम के लिए बहुत अच्छे हैं। ट्रैविस हेड ने एक मैच खेला भी इनके अगेंस्ट, जिसमें 75 रन का स्कोर इन्होंने किया हुआ है। राहुल त्रिपाठी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, एक मैच में 71 है तो और बाकी मैचेस में फ्लॉप भी है। नीतीश कुमार रेड्डी का पहला मैच होगा अगेंस्ट KKR, पहला मैच खेलाएंगे। उसके बाद हेनरी क्लासन है जिनका रिकॉर्ड दोनों जगह अच्छा है, चाहे आप वेन्यू पे देख लो चाहे अगेंस्ट में देख लो। देन उसके बाद अब्दुल समद हीटर है ये, और ग्रैंड लीग अगर आप खेलते हो तो ट्राई करना, स्पेशली SRH की फर्स्ट बैटिंग पे। अगर ग्रैंड लीग खेलते हो तो जरूर ट्राई करके चलना, और SRH की फर्स्ट बैटिंग पे। उसके बाद यहाँ पे शाहबाज है, पेट कमिंस है, भुवी है, विजयकांत, वियासकनाथ और नटराजन। देखिए नटराजन और पेट कमिंस दोनों हर कंडीशंस के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको चाहे बैटिंग आए टीम की चाहे बॉलिंग आए लेने लेने। बस ये है कि अगर बॉलिंग आ जाती है ना तो नटराजन और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे वहाँ पे हर्षित राणा जैसा प्लेयर है, ठीक है। देन उसके बाद भुवी की बात की जाए तो भुवी ने एक मैच में पांच विकेट भी लिए इस टीम के अगेंस्ट, लेकिन भुवी जो है ना फर्स्ट अगर बॉलिंग होती है ना ज़्यादा अच्छा काम करता नहीं है। और विजयकांत वियासकनाथ को फर्स्ट अगर बैटिंग हो टीम तो ट्राई कर लेना। मैं तो चाहता हूँ कि ये लोग जो है ना बैटिंग को मजबूत कर ले और ग्लेन फिलिप्स को लेके आ जाओ ऑफ स्पिनर को, सामने लेफ्टी भी अवेलेबल है, तो होना चाहिए एक चेंज। मेरी मेरी मतलब मैं चाहता हूँ ये कि ये लोग विजयकांत व्यासकनाथ को हटाए क्योंकि सामने लेफ्टी अवेलेबल है, ग्लेन फिलिप्स आए ताकि इनकी बैटिंग भी मजबूत हो और बॉलिंग बैकअप भी हो, तो ये करना चाहिए टीम को। लेकिन अब वो देखते हैं करेंगे कि नहीं। और ये इनके बेंच के प्लेयर है, बाकी और भी प्लेयर है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हो।
पिछले मैच के स्कोर कार्ड की तरफ चले, हेनरी क्लासेन और वहीं पे अभिषेक शर्मा सबसे ज़्यादा स्कोर, नटराजन दो विकेट, कमिंस एक विकेट और विजयकांत ने भी एक विकेट लिया था और टीम जो है मैच को जीत के आ रही है। बात करें प्लेयर बैटल की तो देखिए आपको जो बैटल्स देखने को मिलेंगे ना उसमें दो बैटल बहुत गजब लेवल के। पहला अभिषेक शर्मा और हर्षित राणा, दस बॉल में दस रन है लेकिन विकेट नहीं है। राहुल त्रिपाठी और नारायण रन्स भी खाए लेकिन विकेट एक बार लिया भी है। हेनरिक क्लासेन वर्सेस नारायण, एक बार विकेट लिया हेनरिक क्लासेन का नारायण ने। ये बैटल बहुत तगड़ा है। गुरबाज को जो है ना भुवी ने दो बार आउट किया है और वो भी चार बॉल में बिना स्कोर किए हुए। तो ध्यान रखना भुवी जो है ना थ्रेट होगा गुरबाज के लिए, तो जो रिस्क ले सकते हैं भुवी को लेके गुरबाज को ड्रॉप कर सकते हैं, कोई बड़ी दिक्कत नहीं। ग्रैंड लीग में तो जरूर ये करना। उसके बाद Iyer versus Cummins and then उसके बाद रसल वर्सेस नटराजन। एक बैटल तो गुरबाज और भुवी का ध्यान रख के चलना और एक बैटल हेनरिक क्लासेन और नारायण का। ये दो बैटल सबसे तगड़े बैटल है, बाकी बैटल्स भी है लेकिन वो उतने इफेक्टिव नहीं है जितने ये है, और स्पेशली स्मॉल लीग के लिए दोनों बैटल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बात की जाए अब इन्वेस्टमेंट की, तो देखिए जिसने लीग इलेवन ऐप को डाउनलोड नहीं किया है ना, बहुत अच्छा ऐप है स्पेशली हाई इन्वेस्टर्स के लिए। स्मॉल लीग जो भी खेलते हैं ना डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपके विड्रोल पे कोई चार्ज नहीं लगेगा, जीरो परसेंट टी डी एस है। साथ ही आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे इस मैच में पंद्रह हज़ार का फ्री गिव अवे भी अवेलेबल है और फुकेट का ट्रिप है लेकिन वो तो फिनिश हो चुका, आईपीएल लीडर बोर्ड में था वो। तो अच्छा ऐप है, फिर भी मैं बोलूँगा स्मॉल लीग के लिए तो जेन्युइनली कह रहा हूँ सबसे बेस्ट ऐप है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करें टीम की, उससे पहले याद दिला दूं एक ऐप और है जिसका नाम है फोकस इलेवन, यहाँ पे दस हज़ार का गिव अवे अवेलेबल है, तो ये भी आप डाउनलोड कर सकते हो। जिन्होंने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है इसका भी, और ये तो करना ही करना है आपको, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, ठीक है। कमेंट में भी लिंक अवेलेबल है, जहां से भी आपका मन करता हो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो को लाइक कर देना, मेरी रिक्वेस्ट है उन सभी लोगों से जो वीडियो को देख रहे हो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले वीडियोस मिले। बात करें टीम की, क्या मेरी इस मैच की टीम रहने वाली है। सो गाइस देखिए मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो मैं ये टीम बना रहा हूँ एसआरएच की फर्स्ट बॉलिंग के बेस पे बना रहा हूँ। अगर एसआरएच ने बैटिंग करी तो टीम में चेंजेस होंगे, ठीक है। बात करें टीम की, तो फिलहाल के लिए मेरी ये डेमो टीम रहने वाली है, जो आप चाहो तो एक चेंज कर सकते हो, वीसी हेनरी या अभिषेक शर्मा के साथ जा सकते हो, या फिर वेंकटेश अय्यर को ड्रॉप करके श्रेयस अय्यर के साथ जा सकते हो। परफेक्ट टीम है, कोई फॉल्ट नहीं है। आप चाहो तो बस बॉलर्स को भी चेंज कर सकते हो, लेकिन नटराजन और कमिंस डेथ में आएंगे तो मैं मना करूंगा इनको तो ड्रॉप करना मत। और वरुण चक्रवर्ती को लिया हुआ है क्योंकि सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा भी विकेट स्लो हुआ विकेट ले जाएगा। तो ये परफेक्ट टीम है स्मॉल लीग के लिए। मैं कोशिश करूंगा ग्रैंड लीग की भी आपको वीडियो दूं। फिलहाल के लिए यही था इस वीडियो में। अब आपका काम है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो जो चीज़ें मैंने बताई उनको ध्यान रखना, एक तरफा आप लोग जीत जाओगे, ठीक है। ये टीम है और बाकी के जो भी चेंजेस होंगे टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, ज्वाइन कर लेना, ठीक है, डिस्क्रिप्शन के लिंक से। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।